हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आई हुप के बहुत अच्छे हैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ना भी चाहिए आजा है फुल मून अगर आपको हैविनेस लग रहा है चिटचड़ा मन हो रहा है सिर में दर्ध है बाडियक है या है या बैक एक है जो भ प्रिंबू डालकर नालो उस पानी में जिसमें आप यह जो बात आपको लेनी है तो यह सब चीजे के कॉस्मिक एनरजी है आप भी कर रहे हैं आजपस नेगेटिविटी भी होती पॉस्टिविटी ए तो नेगेटिविटी भी है आप उसको भी एब्जॉब करते हो अपनी और आप अगर आप अल्रेडी नेगेटिविटी से डील कर रहे हो तो उसको एंटर करने में फिर दिक्कत ही नहीं होती है अराम से हो जाती है आपको मैंड से मैंडेटिविटी करने का मतलब यह है कि आपके अंदर नेगेटिविटी फॉर्म होने लगती है ठीक है उस नेग प्रॉंग नर्जी है हुली का टाइम है यहां पर कोई धर्म जाती हैं पर कोई माईने नहीं रखती है आप ट्रिन फ्रेंट जर्नी में है तो आप इन चीज़ों को रिलीज कीजिए कास्मिक एनजीज में यहवीनस है और यह आप पिक कर रहे हो ठीक है अब्सर्व कर रहे हो परना बहुत जलूरी है तो नमक के पानी में यह spiritual बात लीजिए नमक का पानी रोज वाटर या एक चुटकी हल्दी डालकर आप नहा लीजिए तो इससे आपको क्या होगा आपकी औरा क्लेन होगी अपने घर को क्लेन कीजिए अपनी घर की औरा अपनी औरा को क्लेंस कीजिए meditation आप करते हों तो आपके जो भी इषूज नहीं यार सर्फिस होंगे सर्फिस होंगे तभी तो वो बाहर रिलीज होगे आपari इसे नहीं हो मेरे साथ ये हो गया वो हूगया मैं ऐसे हो रही हो मैं वैसे हो रही हो यार उनको release करना आँना चाहिए आपको कैसे जयसे मैं बता तो यह तो हो नहीं है, सबके साथ होता है, सिर में दर्ध हो सकता है, चेस्ट में हैविनेस हो सकती है, हाट चक्रा में, तो आप रिलीस कीजिए, आखे रफाईल को इन्वोक कीजिए, प्लीज ही मेरी जो भी परिशानी उसको दूर कीजिए, हील कीजिए, माइंड, बॉडी, स को मेरे हील कीजिए, ठीक है, ओके, तो मैंने बता दिया है, आपको आप करना आज, ठीक है, अपनी जो भी इशूस है, उनको एक पेपर पर लिख कर, जो भी आपके परसन की तरफ से, आप कुछ भी है, उनको लिखो, और जला दो, बन कर दो, यूनिवर्स में, आपकी एनर अच्छ है, आप कुछ ऐसे लोगों से अच्छ है, जो आप उनको छोड़ नहीं पा रहे हो, और आपको परिशान कर रहे हैं, लेकिन आप बहुत, प्यॉर्सोल हैं, ठीक है, उनके जो मुखोटे हैं, आप नहीं उतार पा रहे हो, लेकिन आप जानते हो, कि वो यहाँ पर यह भी दिख रहा है, ठीक है, तो आपको जुरुर्त है कि अपने अथेंटिक सेल्फ में आना, अपनी प्यॉर्टी में आना, ठीक है, यहाँ पर यह अटेच्मेंट नहीं चलेगा, अटेच्मेंट को रिलीज कीजिए, ठीक है, तब आपकी लाइफ में चेंज जाएगा, आपको mentally बहुत जादा पीस में आना है, आपको healing करनी है, सोचना है, negativity से बाहर निकल कर, ठीक है, एक अपनी spiritual growth की तरफ बढ़ना है, और 3D लाइफ से जो भी आपको, जिससे भी आप attach हो, उस attachments को आपको रिलीज करना है, ठीक है, जो मेरे wavers हैं, goddess of the moon आपके साथ है, और आज full moon भी है, तो आप बहुत emotionally अगर बहुत ज़्यदा drain हो रहे हो, तो आपको इस energy को release करना है, येस आप emotionally drain इसलिए हो रहे हो अपनी person को लेकर, आपको अपनी person की याद आ रही है, आप meditate भी कर रहे हो, sorry meditation भी कर रहे हो, लेकिन आपको करच मिलनी आपकी life में balance आएगा, क्योंकि कुछ चीजे करके, या हम एक chapter पढ़ते हैं, उस एक chapter को पढ़ने के बाद हम को revise करते हैं, उसको समझते हैं, ठीक है, हम एक के बाद एक के बाद दूसरा chapter पढ़के हम अपने दिमाग में नहीं डाल सकते, तो हम एक चीज को पढ़ते हैं, व ऐसे ही balance भी लेकर आना है, कुछ चीज अगर हो रही हैं, तो उस पर पहले काम करो, एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद भागो मत, ठीक है, ओके, आप अपनी family में शांती जाते हैं, पीस चाते हैं, अपने partner से commitment चाते हैं, लेकिन इस connection में आपके balance आएगा, ही आएगा, आपके आसपास बहुत ही ऐसे लोग हैं, जो आपको धोका भी दे रहे हैं, negativity भी है आपके आसपास, तो उस चीज को देखो, आप emotionally बहुत ज़्यादा परेशान हैं, और आपको emotionally balance होना है, सेक्रल चक्रा पर काम कीजिए, ठीक है, यह आपके energy है, आपके लिए guidance थी, मैंने अगर वो miss कर रहे हैं, तो आप भी बहुत ज़्यादा miss कर रहे हैं, अपने person को, तो अपनी चक्रास को balance कीजिए, negativity को release कीजिए, transmute कीजिए, ओके आपके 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 माइकल, जो मेरे विवर्स हैं, उनके person की क्या energy है, फुल मून पर, please help me, जो मेरे विवर्स हैं, उनके person की क्या energy है, ओके, देखिए, मैं क्या बोल रही हूँ, आपके person, first card आपका भी यही आया, first card उनका भी यही, आप दोनों एक दूसरे से attachment feel कर रहे हो, आपके person की आप energy feel कर रहे हो, आप peace में हो, आप अपनी network में काम कर रहे हो, अपनी growth में आगे बढ़े हो, लेकिन आप यह आपकी person भी mirror कर रहे हैं, आपकी person भी negative हो रहे हैं, यह attachment वाली जो energy है, आपकी person की है, आपको आपकी person ने commitment नहीं दिया, hold कर कर रखा हुआ है, अपनी growth पर ध्यान दे रहे हैं, इस वज़े से आप परेशान हैं और आपकी person भी कही ना कही बात करना चाहता है, लेकिन वो ego के चलते, अपने आपकी ego, जो उनकी बहुत बड़ी होती है, बहुत बड़ी ego होती है, उस बड़ी ego के चलते, आपको commitment नहीं दे रहे हैं, क्योंकि आप अभी heal नहीं है, आप ही attachment से बाहर नहीं निकले हो, जब आप इस attachment को ही cut कर दोगे, detach ह हो जाओगे, हर materialistic life से means के energetically आप अपनी life में आगे बढ़ते हो, normal तरीके से आगे बढ़ते हो, ज्यादा ध्यान नहीं देते हो, ठीक है, पैसा कमा रहे हो, लेकिन उसको हम जो भी जुरुत की चीज़े हम उसको लाएंगे, लेकिन आप फाल्तु में चीजों से attach नहीं होत जो नहीं है आपका, वो जाएगा ही जाएगा, ठीक है, आपकी person की, यह transformation चल रहा है guys, और इसके बाद क्या आता है, yes, universe, strategy, कुछ इस तरह की है आपके person की, आपके person अपनी growth में है, universe भी उनके साथ, angels भी उनके साथ है, no doubt, ठीक है, तो यहाँ पर यह है कि आपकी person आपको hold, होल्ड, आपके commitment को hold करकर रखावा है, आपसे बात करने को hold करकर रखावा है, उनका heart chakra भी कहीं ना कहीं, यहाँ पर, यहाँ पर corner copy का card, energy है, तो उनकी growth हो रही है, growth उनकी हो रही है, क्योंकि वो आपसे कहीं ना कहीं अभी पूरी तरह से connected है, क्योंकि आप उनके दिल में र बढ़ रहे हैं, लेकिन आपको commitment नहीं दिया है, इसलिए आप भी थोड़ा सा negative हो रहे हो, और आपकी person किस वे में negative हो रहे हैं, कि उनको कहीं ना कहीं finance related जो भी problems थी, वो उसको सुधारने में लगे पड़े हैं, उसमें उनको fruitful result चाहिए, ठीक है, वो इसलिए universe, angels, वो सब उ करते हैं, क्योंकि जब वो relax हो जाते हैं, ठीक है, वो भी meditation यहाँ पर एक तरह से rest mode पर है, आपके person, universe आपके person के साथ है, उनके जो भी wisdom के साथ जो चल रहे हैं, ठीक है, step by step चल रहे है, action बिलकुल आपके person यहाँ पर action जरूर लेंगे, बट उन्हें अपने उपर, अपने क काम तो सही कर लेने दो, आपके person इस journey में है, temple path पर है, कोई, यहाँ पर 12, 21 आ गया, आप दोनों बिलकुल एक दूसरे को mirror कर रहे हो, इस journey में, ठीक है, आप एक दूसरे को mirror कर रहे हो, एक card और लेती हूँ, आपके person इस journey में, आप twin flame journey में हैं guys, आप spiritual connection में हैं, ठीक है, others वगरा दिख रहे हैं, yes, आपकी person की इस full moon से, full moon पर क्या हो रहा है, जो भी आकेंचर श्यामियूर उनके साथ है, आपकी love, जो love triangle निकल रहा था मेरे मुझे से, oh my god, third party यह जो love triangle है, उसमें आपकी healing हो रही है, जो भी डर है, उनको third party का, वो बिलकुल उनके अंदर से release करा जा रहा है, yes, जो भी डर, ego, ego melt होगी, क्योंकि यह पर attachment है, आपसे attach हैं, लेकिन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आपकी commitment को hold करके बैठे हुए, आपको hold करके बैठे हुए, yes, आपका दिल उनके पास है, और उनका दिल आपके पास है, ठीक है, तो यह बात तो है, ठीक है, ल बहुत ही caring connection है, और कुछ देखो, मैंने बोला ना, कुछ है आसपास, ऐसी manipulative energies बहुत जदा की negative energies अगर बोल सकते हो आप, तो उनके मन को, दिमाग को, दिमाग की धही कर रहे हैं, इस journey में है, union pass आ रहा है, तो यह सारे test होंगे ही होंगे, guys, contract में लिखावा है, आपके ऐसा, और आपको justice मिलेगा ही मिलेगा, इस connection में balance आएगा, आपके person action लेंगे, बिलकुल यह action mode पर है, action यानि step लेंगे, एक step लेंगे, और आपके person भी, देखो, अच्छाई बुराई में सब समझ में आ रहा है, third party कैसी है, आप कैसे हो, और यह, दिल और दिमाग में जो ही है, उसमें दिल जीत रहा है, जीतेगा, ठीक है, और इस journey में है, फोन को पता है, इश्वर है, उनके साथ है, universe उनके साथ है, angels उनके साथ है, ओके, यहाँ पर यह है, attach हैं आप दोने एक दूसरे से, बहुत जादा, यहाँ पर इसलिए आप बहुत परिशान है, मेरे किसे आएंगे, और आपको mirror भी करते हैं, कही न कहीं, आपके अंदर भी वो ego है, उस ego को आप अंदर से दूर कीजिए, release कीजिए, देखो कहाँ पर आप कैसी, सबका अपना अपना कर्मा होता है, सबके अपनी जर्नी होती है, सबकी अलग होती है, mutual निकालरी, four of swords, आपको surrender क कर रखना है, universe पर, peace में आना है, rest कीजिए, थोड़ा सा, तो आप पैंटिकल, आप, आपकी person काफी, आपके बारे में सोच रहे हैं, juggling चल रही है, उनके दिमाग में, और उन्होंने surrender भी कर रखा है, ये connection, मैं ये देखना चाहती है, आपके माइकल, full moon पर, या 2-4 दिन बा हो, लेकिन आप अकेला feel कर रहे हो, आपके person भी जानते हैं, लेकिन आपके साथ में ये निकालना चारी थी, कि contact करेंगे, yes करेंगे, उनके पास आप बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे, उनसे आप बिल्कुल बात नहीं करोगे, जब तक उनके अंदर आपके लिए craving नहीं हो लेकिन को लेट को करके थोड़ा सा अपने अपनी growth पर ध्यान दीजिए, ठीक है, page of sword आपको बिल्कुल वो stock करते ही है, इसमें कोई शक नहीं है, और आज भी करेंगे, mentally भी आपको stock करते है, क्या blockage है आप दोनों की वीच में, ये भी देखती हूं, क्या blockage है, main blockage क्या है, main blockage क्या है, main obstacle क्या है, main obstacle क्या है, main obstacle क्या है, 10 of sword, आप दोनों ही एक दूसरे को manifest करते हैं, काफी टाइम से एक शुरुवात करना चाहते हो, होगी शुरुवात, इस और pentacles इस रिष्टे में growth होगी, आपकी भी आपकी life में भी growth लिखी हुई है, आपकी person की life में भी growth लिखी हुई है, 10 of swords ये देखिए, 10 of swords ये देखिए, 10 of swords ये 10 of pentacles, तो guys, आपको 1010 दिख रहा होगा, 1010 यानि की 5D और 3D में balance बना कर चलना, अपनी soul family से connect रहना, ठीक है, और एक नई शुरुवात करना, universe से, angels से connection बनाना, और 10 of swords यहां पर इसलिए आया है, कि आपके बीच में जो भी blockage है, वो आपके pain है, वो आपके wounds है, वो आपके past life के और इस life के जो भी wounds मिलें, आपको जो भी pain मिलें है, मेरे viewers, और वो जो आपके subconscious mind में feed है, वो कही ना कहीं आपको डराते हैं, कि ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, कही ना कहीं आप और आपकी person के बीच में ये blockage create कर रहे हैं, दिवार खड़ी कर रहे हैं, तो आपको सारे subconscious mind healing meditation लीजिए, जिसने नहीं लिया है, वो रोज़ना रात को क किजिए, subconscious mind से क्या होता है, कि जो भी आपके energy आपकी soul से वो connect होता है, universe से connect होता है, जब आप subconscious mind reprogram करते हैं, तो वो universe में energy जाती है, और आपको as it is energy, subconscious mind provide करता है, इस 3D life में, तो समझे इस चीज़ को, तो सबसे बड़ा blockage है, आपके pain, आपके wounds वो release होंगे, तो क्या होगा आपके और आपकी person की बीच में से blockage, दूर होगा obstacle, जो भी आपको मिलने के लिए obstacles आ रहे हैं, वो दूर होंगे, 10 of pentacles, आप एक family चाते थे, happy family चाते थे, वो भी आपके परिशानी है, आपके life में, वो dysfunctional family है, और इसकी वज़े से भी आप बहुत परिशान है, आपकी siblings, आ आपके बिच पेन है, वोंस है, यह ही ब्लॉक्स क्रियेट कर रहे हैं, आप दोनों को मिलने से, तो आपको healing की जुरत है, आपको subconscious mind healing की जुरत है, आपको हर तरह की healing की जुरत है, तो आप को healing कीजिए, और यह obstacles अपनी life से, blockage अपनी life से दूर कीजिए, ठीक है, यहां से भी मैं guidance ले लेती हूं तो सबसे बड़ा आपके बीचे blockage है आपके pain जो pain आपके release नहीं हुए है किके उनको आपको release करना है तभी आपकी बात्चित नहीं हो रही है और आप inner work कर रहे हो सब कुछ कर रहे हो लेकिन आप pain अंदर से release नहीं कर पा रहे हो इनको अंदर से release कीजिए rejection, fear of rejection, fear of anything जो कुछ भी आपके अंदर डर है एक second guys, okay तो मैं यहां से भी universe की तरफ से आपके लिए guidance ले रही हूँ believe in the impossible आपको impossible जो चीज ऐसा लगता है कि नहीं हो सकती आपको विश्वास रखना, blind faith रखना है God पर चीजे होती है, बिलकुल होती है, कुछ भी हाँ पर impossible नहीं है, सब कुछ possible है अगर आप ठान लो, ठीक है और फिर bottom of the deck है, nothing is yet set in stone, अभी कुछ चपा नहीं है, मील का पत्थर पर कुछ खोद नहीं दिया है कि आपकी destiny आपकी किस्मत खोद दिया भगवान ने, नहीं कुछ नहीं असा है, you can create your own destiny, you are a co creator, ठीक है आप co creator हो, और आप अपनी destiny को खुदी change कर सकते हो, खुदी बना सकते हो, ठीक है, अपनी किस्मत को खुद लिख सकते हो आप be bold and make the first move, बिल्कुल, आपको strength की जुरत है, आपको willpower की जुरत है, आपको आगे बढ़ने की जुरत है, आपको leap of faith लेने की जुरत है, आप लीजिये और आगे बढ़िये तो full moon पर यह जो energies हैं, काफी weird सी है, यह मैंने भी picky है, आप लोगों की भी picky है, और इसमें ऐसा होता है, और जो mentors हैं, वो भी अपनी healing करते रहते हैं, अभी तो आप इस journey में enter ही हुए हो तो बहुत कुछ अभी तो देखना है, बहुत कुछ अभी रिलीज करना है आप लोगों को, एक दिन में कुछ रिलीज नहीं होता है, एक दिन में आपकी person आपके पास नहीं आ जाएंगे, mark my word, ठीक है, एक दिन में नहीं आपकी healing हो जाएगी, underline कर लो इस चीज को, ओके, तो यह journey है, इसको journey की तरह लीजिए, और patience के साथ चलिए, समझ वाई, बात आप लोगों को, तो अभी के लिए guys इतना ही, अपना ख्याल रखिए, और जो भी impossible आपको लगता है, वो ही possible है, जो आप impossible बोलते हो, वो सबसे ज़्यादा बहुत ही easy way में आपको मिलेगा, आप ये, जो भी negative आपकी thought है, वो उसको निकाल फैक दीजिए, जो चीज ऐसा होता नहीं कर सकते हो, वो आप बहुत easily कर सकते हो, क्योंकि आपके दिमाख ने बता दिया ना, कि ये आप नहीं कर सकते हो, तो बस नहीं कर सकते हो, आप कौन हो, एक soul हो, एक energy हो, एक powerful soul हो, आप सब कुछ कर सकते हो, कर के देखो, सोच के देखो, क्या बोल रही हो मैं, चलिए, अभी के लिए इतना ही, enjoy कीजिए, happy holy to all of you guys, आपकी holy, आपका reunion हो, बहुत जल्दी हो, मेरी blessings हैं, और ये दिहार आपका, शुब हो, शुब हो, शुब हो, सब के लिए, ये full moon, फल्दाई हो, फल्दाई हो, फल्दाई हो, thank you so much, मेरा मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए, प्यार करने के लिए, और God bless you all, love you all, take care, bye.